धौति, कुंजल और जितनी भी क्रियाएं, कहने का मतलब धौति और कुंजल इसमें प्रमुख हैं। कहने का मतलब है धौति में तो कि आप एक कॉटन का कपड़ा अंदर धीरे धीरे खाते हो और फिर थोड़ी देर के बाद उसको उसी वे में निकाल देते हो, तो अंदर के जितने भी अम्ल और पित्त होते हैं वो कॉटन का कपड़ा सक कर लेता है। कॉटन या रेशम के कपड़े भी होते हैं, नॉर्मली रेशम के कपड़े लोग लेते थे, तो वो सक करके बाहर निकाल लेते थे, राइट। लेकिन नोट करो, कोई भी चीज़ चाहे वो कुंजल हो, कुंजल में आप पानी पीते हो, पानी पी करके बाहर निकाल देते हो। दोनों टेक्निक का इसीलिए किया जाता है, ये दोनों टेक्निक कि अंदर के एसिड, अम्ल और पित्त को बाहर निकाल दिया जाए जो एक्सेसिव बन रहे हैं। पर यदि आप इसके यूज्ड हो गए तो खतरनाक। क्यों? क्योंकि कोई भी चीज़ यहाँ से यहाँ तक, ये जो ट्रैक है अंदर मुंह से और पेट तक जाने के लिए बनाया है, गला से ये जाने वाला ट्रैक है, यहाँ से ऊपर आने का ट्रैक नहीं बना है। वो ऊपर तभी आता है जब कोई क्रिटिकल सिचुएशन होती है। जैसे मान लो खाने में इन्फेक्शन हुआ तो वो वोमिट करा के निकाल देगा, वो क्रिटिकल सिचुएशन के लिए वो वापस आता है, लेकिन वो नॉर्मल वे में नेचुरल प्रोसेस में ऊपर आने का नहीं, नेचुरल प्रोसेस में ऊपर से नीचे जाने का है और नीचे से वेस्ट निकल जाने का है, है ना। अब इसमें अगर आप कुंजल और धौति के यूज्ड हो गए, जैसे कुछ लोग हैं ना, अगर मैं अपना ही एक्सपीरियंस बताऊं तो हम लोग हर हफ्ते में लगभग दो चार बार तो कुंजल कर ही लेते थे, मतलब ये 86 की मैं बात बता, जबकि कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन बस शुद्धिकरण करनी है। आदमी को भूत चढ़ जाता है ना कि शुद्धिकरण करनी है। अब शुद्धिकरण के चक्कर में हफ्ते में दो तीन दिन, अब ये भी कहा जाता है कि बॉडी शुद्ध हो जाएगी तो आपकी आत्मा शुद्ध हो जाएगी, मन शुद्ध हो जाएगा। अब एक छोटे बच्चे को नॉलेज यही दी गई तो वो बॉडी को शुद्ध करने में लगा है, जबकि बॉडी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर वो हर हफ्ते में तीन चार बार ये कर ले रहा है और रोज़ नाक की सफाई कर रहा है, और पाँच से दस मिनट नोट करो, मॉर्निंग में उठ करके और तीन उंगली जीभ पे रख करके और ऐसे ऐसे कर करके और पूरी तरह से कफ और सब कुछ निकाल रहा है। आप नोट करो, चार छः साल के बाद डकार निकलनी शुरू हो गई, समझ लो, और खाना ऊपर आना शुरू हो गया। क्यों? क्योंकि हमने इतनी ज़बरदस्त ट्रेनिंग दे रखी है इसकी सफाई की कि ऊपर आने की, और कुंजल कर करके, धौती तो नहीं करती किया था, तो ऊपर आने के लिए हमने ट्रेनिंग दे दिया है उसको। अब वो ऊपर आना शुरू हो गया। तो ज़्यादातर लोग इसको करके रोगी हो जाते हैं, बहुत लोग तो, जिसमें से मैं भी एक था। तो आपका रिफ्लक्स होना शुरू हो गया, आपको अब अम्ल पित्त पता चला ऊपर अपने आप आने लगे, जो थोड़ा बहुत अम्ल पित्त खाने के लिए ज़रूरी थे वो भी ऊपर आने शुरू हो गए, है ना। तो एसिडिटी हार्ट बर्निंग शुरू हो गई। तो इसको इसीलिए हठ योग के पुस्तकों में नोट करो, महीना दो महीना चार महीना में एक बार कहने की बात है। कुंजल को, धौति को तो साल में एक बार, शंख प्रक्षालन को तो साल में एक बार कहने की, या जब मौसम चेंज हो तब कर सकते हो। ऐसे नहीं कि हर दूसरे चौथे दिन शंख प्रक्षालन करने बैठ जाओ, धौति करने चले जाओ और कुंजल करते रहो। ये सब डिटॉक्सिफिकेशन की क्रियाएं होती हैं बेटा। डिटॉक्सिफिकेशन में ऐसी क्रियाएं हैं जिसमें फोर्स लगाया जा रहा है, नेचुरल डिटॉक्सिफिकेशन नहीं है, फोर्स लगाया जा रहा है। स्पेसिफिक कोई स्पेसिफिक प्रॉब्लम होती है या आपको लग रहा है कि टॉक्सिन्स ज़्यादा हो गया तो आप पूरी बॉडी की एक सर्विस सेंटर में जैसे ले जाते हो तो सफाई कर लो। अब हर दो चार दिन तुम में थोड़ी ना किया जाता है सब, दो चार दिन में करने में तो आदमी ख़त्म हो जाएगा, पता चला इसी रोग से पीड़ित हो जाएगा, ये रोग दे देगा। इसीलिए रिफ्लक्स की जब प्रॉब्लम शुरू हुई तो हमने ये बनाया कि कोई भी एक्टिविटी जीभ की ऐसे मत करो जिससे ऊपर आए। जीभ को फोल्ड करके रगड़ लो तालू से, और जितने भी लार प्रोड्यूस हो, सलाइवा प्रोड्यूस हो, उसको अंदर ले लो, रिफ्लक्स नहीं होगा, बंद हो जाएगा। रिफ्लक्स की डिजीज़ ख़त्म कर दिया है हमने इस चीज़ से, मतलब अपने यहाँ एक्सपेरिमेंट से, चूँकि इससे हमें रिफ्लक्स होने लगा। उस समय के कुछ गुरुओं ने ये कहना शुरू किया था कि जैसे आप करते हो, उंगलियों को जीभ में रगड़ते हो तो आपकी आंख से पानी निकलता है, डेफिनेटली पानी निकलेगा, आंख का शुद्धिकरण हो गया और ये पेट वोट की एक्सरसाइज हो जाती, बिल्कुल हो जाती है। पर हमने हो सकता है ज़्यादा ही कर लिया, दस दस मिनट पंद्रह पंद्रह मिनट कर रहे हैं, आंख से पानी ही निकाल रहे हैं। पर मेरे अनुसार आजकल चूंकि स्ट्रेस का लेवल ज़्यादा है लोगों में, तो थोड़ा भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि वैसे ही रिफ्लक्स हो रहा है उनको, उनको वैसे ही डायाफ्राम ऊपर चढ़ा हुआ है और थोड़ा भी किए नहीं कि वो परमानेंट ही हो जाएगा फिर। तो इसलिए उनको ऐसी एक्सरसाइज करनी चाहिए जिससे उनका अपर स्टमक पे कोई लोड ना आए, स्ट्रेस ना आए, वो लूज हो। तो जब आप टंग को फोल्ड करके और रगड़ते हो अपने तालू से, हाथ से नहीं, पहले कुछ योगियों ने जीभ को नमक लगा करके रगड़ा करते थे और खूब उसको फ्लेक्सिबल बनाते थे जीभ को। जीभ को फ्लेक्सिबल बनाने से आपका डाइजेस्टिव सिस्टम होता है स्ट्रांगर होता है, हाँ, बहुत। इवन की टेस्ट ग्लैंड आपके एक्टिव हो जाते हैं बहुत सारे। जैसे अगर आप लोग नोट करो तो आपके टेस्ट ग्लैंड ज़्यादा एक्टिव थोड़ी ना, अगर आप मान लो सब्जी खा रहे हो सपोज, तो सब्जी के टेस्ट जो खा रहे हो उसके बहुत कम टेस्ट, नमक का और तीखा और थोड़ा मसाला का ले लोगे और ज़्यादा टेस्ट नहीं निकाल पाओगे। अगर आप इसी जीभ को बहुत ज़्यादा रगड़ लो और फ्लेक्सिबल बना दो तो आप और टेस्ट आपको फील होने लगेगा, ज़्यादा ब्रॉडर हो जाएगा टेस्ट का।
तो टंग को फ्लेक्सिबल कैसे बना सकते हैं? मतलब
अब जैसे नोट करो, टंग जैसे वाइट हो जाती है किसी की, अब उसको अगर फोल्ड कराओ ना, उसको बोलो कि टंग फोल्ड करो, तो वो फोल्ड करने में उसको कष्ट होगा क्योंकि मोटी टंग हो जाती है, कोटेड हो जाती है तो मोटी हो जाती है।
हाँ।
तो आप अपनी ही टंग को फोल्ड कर करके फ्लेक्सिबल बना देते हो। अब जैसे ये सब फ्लेक्सिबल है, इनके जॉइंट्स हैं, मसल्स हैं, फ्लेक्सिबल हो जाते हैं ना, तो फ्लेक्सिबिलिटी से आप में फ्लो बढ़ जाता है।
हम्म हम्म
ये सब तो बहुत एक्सटर्नल मसल्स है, लेकिन जो सेंसेस की मसल्स होती हैं उसको अगर आप फ्लेक्सिबल बना लें, उसमें स्ट्रेस ना जाने दें, वन ऑफ द बेस्ट. जैसे आई मसल्स, आई मसल्स की ये वाली जो मसल्स होती है ये आपकी स्टिफ हो जाती है, ऊपर वाली, नीचे वाली नहीं होती। क्यों? क्योंकि हमारा जो नज़र है वो नॉर्मली स्ट्रेट भी नहीं होती, ऐसे होती है हमेशा, ऐसे नीचे डाउनवर्ड होती है और थोड़ा सा डाउनवर्ड तो चल जाएगा, लेकिन नॉर्मली ऐसे होती है। अब आप मोबाइल भी देख रहे हो तो ऐसे देखते हो, आप ऐसे नहीं देखते, ऊपर कम देखते हो ना आप। ऊपर तो आप तब जाते हो जब आप लेटे हुए होते हो, तो आपकी आंख धीरे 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 ऊपर चली जाती, सो जाती, सोने पर ऊपर चली जाती।
हम्म
अगर आप किसी बच्चे को देखो तो उसकी आंख ऊपर ईजिली चली जाएगी।
हम्म।
लेकिन जिसको डीप स्लीप नहीं आ रही है, जिसको बहुत अनिद्रा का रोग है, तो उसकी अगर इस मसल्स को चेक किया जाए तो बहुत स्टिफ मिलेगी। अगर उसको बार-बार आंख ऊपर करके इस मसल्स को ढीला करवा दो तो बहुत ईजिली आ जाएगी नींद। इवन कि बगल वाला खर्राटा मारता रहे तो भी आपको उठ नहीं सकते आप, आपको पता नहीं चलेगा अगर ये मसल्स आप ढीला कर दो तो। तो सेम बात कर रहे थे जीभ की मसल्स की, तो जीभ की मसल्स को अगर आप लूज और बेटर कर दो, फ्लेक्सिबल कर दो, तो आपके बहुत सारे टेस्ट ग्लैंड एक्टिव हो जाते हैं जो सोए हुए हैं, इनएक्टिव हैं। टेस्ट ग्लैंड एक्टिव होने का मतलब है कि ब्रेन बेटर फॉर्म में चला गया, राइट। और आपका स्टमक एरिया, चूंकि जीभ से स्टमक का बहुत क्लोज रिलेशन होता है, तो आप जितने भी इसमें सलाइवा प्रोड्यूस करेंगे थ्रोट के साथ ऊपर नीचे जितना भी प्रोड्यूस करेंगे वो स्टमक में ही जाएगा। स्टमक की जो स्किन है, एरिया है, वो न्यूट्रल हो जाती है। इवन कि अगर आप फास्ट रखो और आप इसको रगड़ते रहो लगभग 17-18 घंटे, आप बहुत ईजिली, मतलब 17-18 घंटे रगड़ने की बात नहीं कर रहा हूँ, 2-4 मिनट रगड़ लो, 3-4 मिनट पानी पीते रहो, फिर कर लो, बीच बीच में करते रहो, आपको भूख नहीं लगी।
जितने भी बहुत ओवर ईटर हैं, जितने भी बहुत जल्दी जल्दी खाते हैं, जल्दी जल्दी का मतलब जैसे अभी खाया फिर आधे घंटे में भूख लग गई, फिर आधे घंटे में कुछ खा लिया, कुछ ना कुछ खाते रहते हैं ऑल द टाइम, उनको अगर इसकी प्रैक्टिस करा दो तो उनका खाने का गैप बढ़ जाएगा। ये सब सेंसेस की मसल्स हैं। अगर आप नोट करो तो सबसे बड़ी मसल्स है सेंसेस की ये जीभ। कितनी बड़ी मसल्स है ये जीभ, जिसमें कोई हड्डी नहीं, जिसमें हड्डी नहीं, जिसका यूज़ हम बोलने के लिए भी करते हैं, टेस्ट के लिए भी करते हैं। और अगर आप नोट करो तो जितने तोतले लोग होते हैं उनकी जीभ की मसल्स में ही तो स्टिफनेस होती है, और क्या होती है, ब्रेन में थोड़ी ना होती। ब्रेन में तो वो राम बोल ही लेते हैं, लेकिन जब वो बोल रहे होते हैं मुंह से तो वो लाम निकलता है उनको, क्योंकि जीभ नहीं मुड़ रही है उनकी, राइट, क्योंकि जीभ में फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है। तो जीभ को जैसे जैसे आप फ्लेक्सिबल करते जाते हो आपका बेटरमेंट होता जाता है। यहाँ तक कि पहले लोग ना यहाँ काट लेते थे और कहते थे कि अंदर ले जाओ और ऊपर से रस निकलेगा। एक्चुअली ऐसा कुछ होता नहीं था। आपको एक्चुअल में लार निकालना, प्रोड्यूस करना, सलाइवा प्रोड्यूस करना होता है। तो जब सलाइवा प्रोड्यूस करते हो तो आपके स्टमक की लाइनिंग बेटर हो जाती है। अंदर तो सलाइवा ही जा रहे हो ना, निगल रहे हो आप, थूकते तो हो नहीं ना, सलाइवा को निगलते हो आप, तो आपकी स्टमक की लाइनिंग बेटर हो जाती है, स्टमक में स्ट्रेस खत्म हो जाता है। बेसिकली पर्पज़ यही है। तो कहने का मतलब है कि जितने भी, चाहे वो कुंजल हो, चाहे वो ये हो धौति हो, ये सफाई करने का कोई भी तरीका जो नीचे से ऊपर आ रहा है वो लॉन्ग टर्म के लिए खतरनाक है। आप रेगुलर प्रैक्टिस नहीं, वंस in a while जैसे कोई प्रॉब्लम हो गई, सपोज मान लो आपको फास्ट रखना है, तो अब फास्ट, आप फास्ट अच्छी तरीके से रख लो, भाई आपको दिन भर नहीं खाना ना, तो आप मॉर्निंग में उठे और आपके स्टमक में अभी भी खाना पड़ा हुआ है, तो फास्टिंग रख करके भी क्या हो जाएगा, फ़ायदा नहीं।
प्रैक्टिस ना करके once in a year.
तो अब आप मॉर्निंग में कुंजल कर लो, पूरा मॉर्निंग में सफाई कर लो बॉडी की, अब आप फास्टिंग रखो, पूरी बॉडी खाली है, पूरा स्टमक खाली है। उस समय, हाँ, उस समय आप स्टमक को भी खाली कर लो कुंजल से, और अगर आप एनिमा ले लो तो एनिमा से भी खाली कर दो, नीचे से भी क्लीन हो गया, ऊपर से भी क्लीन हो गया।
बेनिफिट और
आँखों की जो कुछ भी एक्सरसाइज और ये जो आप नाक का पीते हो पानी नाक से और निकालते हो, ये सब भी पूरा क्लीन कर लो। तो हम लोग हफ्ते में एक दिन संडे को मैं रखता था फास्टिंग, तो उस मॉर्निंग में सब कुछ ये करते थे, फिर दिन भर फ्री रखते थे अपना नेक्स्ट डे, तो रात में सोना ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी। और उस समय कोई ऐसे थॉट चलते नहीं थे हम लोगों के, क्योंकि एक्सपेरिमेंट होता था ये सब। तो इधर उधर की कोई फाइनेंशियल कोई कमी थी नहीं कि भाई ऐसी दिक्कत हो गई वैसी दिक्कत हो गई, पेरेंट्स पे बेस थे।
और मिनिमम खर्च पे काम चलता था, तो कोई प्रॉब्लम दिमाग में थी नहीं, बस पढ़ाई रखती थी, पढ़ाई होता था और ये अपना इसी में दिन भर इन्वॉल्व रहते थे, तो खुशियाँ ज़्यादा मिलती थी। पर अगर इसको रोज़ करना शुरू कर दो तो ये रोग बन जाएगा। तो फास्टिंग के समय कर लो, हफ्ता दस दिन में, पंद्रह दिनों में, पर धौती को सालों में किया जाता है। नॉर्मली मैं रिकमेंड नहीं करता।